हलो अब्रीवन कैसे हो तो आज ग्रीडिंग में हम देखने वाली हैं कि आज सुबह सुबह वो आपके बारे में क्या सोच रहे हैं ठेक है चले देख लेते हैं कि आज सुबह सुबह वो आपके बारे में क्या कुछ सोच रहे हैं काट्स निकालते हैं देखते हैं ओके देखते हैं आप सुबह सुबह वो क्या सोच रहे हैं आपके बारे में आइधिंक थाइप काड्स हो गया हमारे पास बॉटम अप टेक है एट अफ सॉट्स फू तो यह पॉर्शन आपके बारे में सोच करके इनको रिग्रेट फिल हो रहा है यहां पर दिख रहा है जैसे की काफी जदा रिग्रेट फिल कर रहे हैं आपको ले करके मुझे इनकी एनरजी काफी जदा ऐसी दिख रहे है जैसे की अपने आपको माफ ना करना और इनको एहसास हो रहा है आप सुबह सुबह की इन ठीक तो अब जो है इस person को ऐसास हो रहा है कि इन्होंने गलत किया है ठीक है और यहाँ पे इस person को बहुत अच्छे से realize होने के बाद से इनको लग रहा है कि अब जो है decisions अपने change करने चाहिए क्योंकि इन्होंने अगर पहले आपको मना कर दिया था टावर की energy है इन्होंने अगर आपको पहले मना कर दिया था third party की वज़ा से कि relation हमारा नहीं हो सकता हम आगे नहीं जा सकते हैं तो अब दिख रहा है जैसे कि अब आपके person जो है मुझे यहां पे टावर की energy में नज़र आ रहे हैं याने कि यह person जो है relation जिस तरीके से खतम हुआ है उसके बारे में सोचते हुए नज़र आ रहे हैं किस तरीके से दोनों एक दूसरे को balance कर पाए दोनों ने एक दूसरे को बिल्कुल भी balance करने की कोशिश नहीं की है लगबाग उतनी ज़्यादा कोशिश नहीं की गई है जितनी करनी चाहिए ठीक तो अब जो है इस person को रिलाइज हो रहा है और यह दुख जो है यह person को दिख रहा है कि हाँ अब मुझे क्या करना चाहिए तो अब मुझे दिख रहा है यहां पर नाइट आफ सौर्ट्स नाइट अफ एनास कप्स की एनरजी दोनों की एनरजी बता रही है और इसके साथ पेज आफ वेंड्स की पीछे छोड़ करके यहां पर यह person एक बार फिर से एक बहुत ही खुबसूरत सा offer आपके सामने रखने वाले हैं बहुत ही खुबसूरत सा offer आपके सामने रखेंगे यह ताकि आप और यह दोनों खुश रहें दोनों की energy मुझे यही दिख रही है night of cups के energy है night of cups के energy clearly बता रह के seriously कितना ज़दा सोचते हैं ठीक और यह person अब जो है आपकी तरफ move करने वाले एकदम से फटा फट जब होता है न कि हाँ चलो ठीक है अब जो है इसी के सांथ हमारी जिंदगी कटने वाली है इसी के सांथ हम जाने वाले हैं क्योंकि जो हो गया सो हो गया अब उसको बदलन का टाइम आ चुका है आपके person यह सोचते हुए मुझे नजर आ रहे हैं तो यह रही आपकी reading मिलते हैं अगली reading में बाबाई